अठारह की क्रांति के बाद अंग्रेज़ लोग एक और लगे हुए थे हर प्रकार से आतंक, भय का मोल, माहौल क्रिएट करने में। और दूसरी तरफ़ क्रांतिकारियों की एक लंबी श्रृंखला बनती जा रही थी। उन्नीसवीं शताब्दी का अंत हो चुका था। बीसवीं शताब्दी आरंभ हो चुकी थी। बीसवीं शताब्दी के आरंभ में भारत के विदेशों में रहने वाले क्रांतिकारी तो अपना काम कर रहे थे। वहाँ से वो शस्त्र, अस्त्र शस्त्र भारत में चोरी छिपे भिजवाने का प्रबंध कर रहे थे और वहाँ भेजते थे जहाँ पर जिन राज्यों में अंग्रेज़ों का शासन नहीं था, भारत के उन स्थानों पर। एक सेनापति बापट और हेमचंद्र दास, ये दोनों क्रांतिकारी विदेशों से निकलते हैं। भारत में बहुत सारी पुस्तकें और कई प्रकार के अस्त्र शस्त्र लेके पहुँचते हैं और उन पुस्तकों में बम बनाने की प्रक्रिया, अन्य एक्सप्लोसिव तैयार करने की प्रक्रिया भी लिखी हुई है। वो यहाँ के क्रांतिकारियों को बांट रहे हैं कि हम खुद अपने यहाँ कुछ शस्त्र बनाना, एक्सप्लोसिव बनाना सीख जाए। ये सब बहुत सारे युवा इसकी ट्रेनिंग लेना आरंभ करते हैं, पुस्तकें पढ़ते हैं और ये काम भी भारत में शुरू हो जाता है। बीसवीं शताब्दी के आरंभिक अवस्था की ये कहानी है। उधर बंगाल के क्रांतिकारियों के नेता के रूप में अरविंदु घोष उभर रहे थे। इससे पहले कि वो बंगाल के नेता के रूप में उभरते, वो बड़ौदा में एक कॉलेज में वाइस प्रिंसिपल थे, उपप्राचार्य थे। वहाँ पर उनकी भेंट होती है स्वामी विवेकानंद की परम शिष्या भगिनी निवेदिता से और भगिनी निवेदिता की प्रेरणा से भगनी निवेदिता के प्रयासों से उससे प्रभावित होकर भगनी निवेदिता इनको ये कहती है कि आप बंगाल में जाइए, वहाँ क्रांति का बीज कुछ अधिक दिख रहा है और वहाँ आप जैसे योग्य पढ़े लिखे सक्षम व्यक्ति की आवश्यकता है। आपके अंदर तो वो बीज है ही है, पर उनको नेतृत्व देने वाला कोई उस प्रकार का सक्षम व्यक्तित्व चाहिए। और अब वहाँ के क्रांतिकारियों को दिशा दे रहे हैं अरविंदु घोष। अनुशीलन समिति बनाकर वह अपनी एक्टिविटीज़ वहाँ आरंभ करते हैं। क्या देखा जा रहा है कि एक बंगाल में, कलकत्ता में मिस्टर किंग्सफोर्ड नाम का एक मैजिस्ट्रेट बहुत अत्याचार कर रहा है। अपने न्यायालय में बहुत सारे नवयुवकों को फांसी की सजाएँ दे रहा है। वो अलग ढंग से पक्षपाती रवैया अपनाकर और क्रूरता का व्यवहार कर रहा है, अन्याय कर रहा है, पक्षपाती निर्णय दे रहा है। अनुशीलन समिति के सामने ये बात आई तो उन्होंने सबसे पहले क्या किया, एक पुस्तकों का बंडल बनाकर उसके बीच में एक बम रखकर उसको भिजवा दिया और वो खोलेगा तो उसका काम तमाम हो जाएगा। लेकिन उसकी आयु कुछ अभी थी, वो पुस्तक का बंडल लेते ही उसने एक अलमीरा में रख दिया और उसको बड़ी देर तक नहीं खोला। अब इस बीच में चूँकि किंग्सफोर्ड के लिए कुछ सरकार के ध्यान में आने लग पड़ा था कि इसके विरोधी और इसको खत्म करने के लिए या इसको नुकसान पहुँचाने के लिए कुछ भी हो सकता है, इसलिए उन्होंने कैलकाटा से उसको ट्रांसफर करके उत्तर बिहार के मुजफ्फरपुर में भेज दिया। अनुशीलन समिति का वो बम वाला मामला तो अभी तक सफल नहीं हुआ था, बंडल वहीं पड़ा हुआ था। लेकिन यहाँ पर दो नौजवानों को भेजा गया अस्त्र शस्त्र दे करके कि मुजफ्फरपुर जाकर के उससे बदला लिया जाए, उस दुष्ट को धरती के ऊपर से मुक्त किया जाए, दंडित किया जाए।
जो दो नौजवान चुने गए उनमें बंगाल की सबसे छोटी आयु का वो व्यक्ति, वो क्रांतिकारी भी था जिसको फांसी हुई, खुदीराम बोस, और उसके एक साथी प्रफुल्ल चंद्र चाकी। चाकी बंगाल में चक्रवर्ती के नाम से ही जाने जाते हैं। खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चंद्र चाकी को मुजफ्फरपुर भेज दिया गया कि वहाँ जाके देखें और वहीं पर उसका काम खत्म करें। ये एक धर्मशाला में रहने लग पड़े, सात आठ दिन उसकी रेकी करते रहे, उसकी एक्टिविटीज देखते रहे। क्या देखते हैं कि उसके घर के वॉकिंग डिस्टेंस पर थोड़ी ही दूरी पर एक क्लब है, जहाँ पर अंग्रेज लोग शाम आकर के मनोरंजन करते हैं, गेम्स खेलते हैं और जो भी उनका मनोरंजन के तरीके हैं वो करते हैं, और इसलिए वो डेली वहाँ पर क्लब में आता है। लेकिन उसको हम क्लब में नहीं मारेंगे, अंदर नहीं मारेंगे, <coughs> बाहर ही उस पर अटैक करेंगे। क्लब में एक मिस्टर कैनेडी की पत्नी और उसकी बेटी दोनों किंग्सफोर्ड के साथ ताश खेल रहे हैं। खेल की समाप्ति पर घर वो जल्दी आना चाहते हैं, किंग्सफोर्ड अभी अंदर है। इन्होंने रेकिंग में, रेकी में क्या पता किया था रेकी के अंदर कि वो एक रंगदार रंगीन बैल ये बग्गी में आता है, रंगीन बग्गी में आता है। परंतु शायद उनको ये नहीं पता था कि एक बग्गी और मिस्टर कैनेडी की भी ऐसी ही रंगदार थी। अब ये मां और बेटी दोनों निकले और अपनी बग्गी में बैठ गए। जब ये बग्गी किंग्सफोर्ड के घर के बाहर पहुँची तो इनको ये लगा कि ये तो किंग्सफोर्ड ही है, रंगीन बग्गी उसी की है। वहाँ पर बम मार दिया। पहली बार भारत के क्रांतिकारी इतिहास में बम का प्रयोग हुआ था। आगे पिस्टल, रिवॉल्वर, गोली, कट्टे का प्रयोग होता था, लेकिन बम का प्रयोग, उसके बाहर वो पहुँची, उधर से निकलना होगा उसने। इन्होंने ये सोचा कि किंग्सफोर्ड अपने घर के बाहर पहुँच गया है और पीछे से जो अंधेरे में छिपे हुए थे झाड़ी के पीछे, पीछा करते हुए उस पर बम मारा गया और बग्गी उड़ गई और बेटी वहीं पर, मिस्टर कैनेडी की बेटी वहीं पर समाप्त हो गई और पत्नी भी इतनी अधिक जख्मी हो चुकी थी कि वो भी हॉस्पिटल से पहले ही समाप्त हो गई। माँ बेटी दोनों चले गए। और ये ये सोच करके कि हमने किंग्सफोर्ड को उड़ा दिया।
रात भर दौड़ रहे हैं, भाग रहे हैं, वहाँ से निकलना ज़रूरी है। धर्मशाला सात आठ दिन रहे हैं तो वहाँ भी पुलिस पहुंचेगी। और शाम को इन दोनों को एक जो दो अंगरक्षक थे किंग्सफोर्ड के, फैजुद्दीन और तहसीलदार खान, उन दोनों ने घूमते हुए इन दो लड़कों को, इन दो क्रांतिकारियों को वहाँ खड़े देखा था, चलते फिरते देखा था और उनको वहाँ से हटा दिया गया था शाम होते ही, चले जाओ अब यहाँ नहीं। तो वो तो उनका काम हो गया था। जब ये काम हो गया और पता चला तो सुबह तक कुछ भी खबर नहीं, कहीं भी खबर नहीं, पर उन दोनों ने ये बात कही कि हाँ भाई, दो लड़के ऐसे ऐसे शाम को थे, उनको हमने हटाया था, कहीं वही ना हो। और ये दोनों क्रांतिकारी थोड़ी दूर अंधेरे में भागने के बाद दिशाएँ अलग-अलग कर ली और चलना शुरू कर दिया। 25 मील रात को दौड़ते भागते हाँफते जैसे भी बेनी नाम के एक गाँव में खुदीराम बोस पहुँचते हैं और वहाँ ये सोच के कि एक बानिया की दुकान पर गुड़ चना थोड़ा ले लेता हूँ, खा लेता हूँ, पानी पी लेता हूँ, फिर यहाँ स्टेशन भी है, स्टेशन से मैं बैठ के चला जाऊँगा किसी और ठिकाने पर। वो गुड़ चना लेते लेते वहाँ कुछ लोग चर्चा कर रहे थे कि ऐसे ऐसे मिस्टर कैनेडी की पत्नी और बेटी दोनों एक बम ब्लास्ट में मारे गए हैं और वो पकड़े नहीं गए अभी तक जिन्होंने मारा है, बम ब्लास्ट किया है। इसके मुँह से अकस्मात कैसे निकल गया, क्या निकला? अरे अरे वो मिस्टर किंग्सफोर्ड बच गया, किंग्सफोर्ड बच गया। ये कहने का जो हाव भाव था, वहाँ पर बैठे लोग जो थे और उन्हीं के पास बाहर साथ में ही दो पुलिस वाले खड़े थे, उनको शक हो गया कि उन ये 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 वही व्यक्ति है, ये स्टेशन की ओर जा रहा था, स्टेशन पे अभी बैठा ही था जा करके, और जाते ही इसको हिरासत में ले लिया गया, खुदीराम बोस को पकड़ लिया गया और अस्त्र शस्त्र के साथ पकड़ा गया। और चूँकि वो उसके साथ थे, कई तरह की घटनाओं के लिए अपनी पूरी तैयारी करके निकले हुए थे कि एक उस, उसी घटना के लिए एक नहीं तो दो, दो, दो नहीं तो तीन हमें अपनी योजनाएँ पूर्ण करनी होंगी, इसलिए सब तरह के शस्त्र उनके पास थे।
और वहाँ से जब उनको खुदीराम बोस को जेल में लाया गया, जेल में जो होना था सो होना था। इस बीच में दूसरा भाई, दूसरा क्रांतिकारी साथी प्रफुल्ल चंद्र चाकी समस्तीपुर में पहुँच गया। समस्तीपुर में पहुंचकर वो स्टेशन में ट्रेन में बैठने लगा, बैठा हुआ था, टिकट ले ली कैलकाटा के लिए, लेकिन उसी के सामने एक यूनिफॉर्म में नहीं, लेकिन एक पुलिस ऑफिसर सिविल कपड़ों के अंदर नंदलाल बनर्जी बैठा हुआ था। उसने देखा, इसने आते ही समस्तीपुर में नए जूते और नए कपड़े पहन लिए थे। इसने नए जूते नए कपड़े पहनकर सामने बैठा हुआ नवयुवक देखा, चर्चा सब तरफ हो गई थी बम ब्लास्ट की। इसको शक हुआ, अगले स्टेशन के ऊपर उतर करके उसने अपने डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर से चर्चा की, बात की, और इसको भी शक हो गया था प्रफुल्ल चंद्र चाकी को कि मैं फॉलो किया जा, किया जा रहा हूं। अगले ही स्टेशन के ऊपर जब उसको अरेस्ट करने के लिए पुलिस आगे बढ़ी, अब पिस्टल इसके पास भी था, वहां से ये पटरी की तरफ, रेलवे लाइन की तरफ भागा निकल के, और इसने एक पुलिस ऑफिसर जो इसके बिल्कुल साथ, पुलिसमैन जो बिल्कुल साथ पहुंच गया था, इसने गोली मार के उसके पांव में गोली मार के उसको जख्मी करके हटा दिया। लेकिन बहुत सारे लोग पीछा कर रहे थे। आखिर में ये भी प्रफुल्ल चंद्र चाकी भी पकड़े गए। इधर प्रफुल्ल नहीं, पकड़े नहीं गए, पकड़े नहीं गए, पकड़े नहीं गए। इनके दिमाग में एक बात आई कि अब मेरे पकड़े जाने के बाद जो मेरे साथ ये करेंगे सो करेंगे ही, लेकिन मैं इन दुष्टों के हाथों से नहीं मरूंगा। बाद में कभी चंद्रशेखर आजाद ने वही किया था अला इलाहाबाद के अल्बर्ट पार्क में। लेकिन पहला केस प्रफुल्ल चंद्र चाकी का था कि इसने उसी पिस्टल से जिससे पुलिसमैन के पांव को जख्मी किया था, उसी की एक गोली मारी तो कंधे को लगी, यहां नहीं लगी। फिर दूसरी मार के गले के आर पार हो गई, गर्दन के आर पार हो गई, और ये भी वहीं पर समाप्त हो गए, ये भी शहीद हो गए। प्रफुल्ल चंद्र चाकी यहां शहीद हो गए, खुदीराम बोस वहां पर जेल में है।
11 जून को उनकी सुनवाई होती है खुदीराम बोस की। 8 जून को। 11 जून को उनको फांसी का दंड सुना दिया जाता है। 13 जून को, 8 जून को सुनवाई, 13 जून को उनको फांसी का दंड खुदीराम बोस को। और 11 अगस्त का दिन निश्चित हो जाता है उसको फांसी पर चढ़ाने के लिए। जेलर का एक बात आती है कि उसने पूछा जब वो इन दिनों हुई कि भाई आ, कुछ खाने पीने की इच्छा हो रही है, वैसे तो आपकी मस्ती देखकर, आपके चेहरे की रौनक देखकर, आंखों की चमक देखकर और जुनून देखकर और आपका बॉडी लैंग्वेज देखकर ऐसा नहीं लगता कि आपको किसी भी चीज़ की ज़रूरत है, आप इतने मस्त हो और अपने फांसी के तख्ते पर हमेशा की नींद सो जाने के लिए बड़े ललायत हो, उत्सुक हो। लेकिन तो भी आ, उसने तो कुछ नहीं बोला, परंतु वो अपनी श्रद्धा से चार आम बढ़िया क्वालिटी के बड़े अच्छे रसदार वो ले आया और एक रात पहले उसने इसको भेंट दिए, उपहार किया, उपहार दिया। लेकिन सुबह छह बजे, सुबह छह बजे प्रफुल्ल खुदीराम बोस, खुदीराम बोस सुबह छह बजे जेलर का और बाकी उस समय के जो दर्शक रहे होंगे, जो विटनेस रहे होंगे, उनका ये कहना है कि किसी भी प्रकार का कुछ भी, मान लो मौत को गले लगाने के लिए, फांसी के फंदे को गले लगाने के लिए वो इतना उत्सुक है, कीन है, उतावला है, और सुबह छह बजे आकर के उसने वैसे ही नॉर्मल वे से खुद अपने उस आगे बढ़ करके फांसी के फंदे को और किया और वहीं पर वो आखिर की नींद सो गया। पहली बार क्रांतिकारियों ने बम ब्लास्ट किया था अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने के लिए, अंग्रेज सत्ताशाही को उखाड़ फेंकने के लिए। और पहली बार ये सत्रह वर्षीय बालक जो फांसी के समय अठारह वर्ष का हो चुका था, सबसे छोटी आयु का वो क्रांतिकारी जिसको फांसी की सजा सुनाई गई। और प्रफुल्ल चंद्र चाकी किस प्रकार से अंग्रेजों के हाथ में ना आते हुए ये लगते ही कि अब मैं पकड़ा जाऊंगा, लेकिन मेरा ये शरीर इनके हाथ में नहीं आना चाहिए, मैं स्वयं अपना फैसला खुद करूँगा कि मुझे कब जाना और कहाँ जाना है। Prafull Chander Chaki ने स्वयं अपने आप को समर्पित कर दिया भारत माँ की स्वतंत्रता के लिए। इन दोनों नौजवानों का, इन दोनों क्रांतिकारियों का हमने देखा कि खुदीराम बोस को जब फांसी की सजा हुई तो गंडक नदी के किनारे उनका अंतिम संस्कार हुआ। कुछ लोग आए, उन्होंने उस राख को, चिता की राख को चुटकी चुटकी लेकर के कईयों ने माथे पर लगाया, कईयों ने अपने घर ले जा कर के उसको सुरक्षित रखा। इस तरह से ये दोनों युवा क्रांतिकारी, महान क्रांतिकारी, जिन्होंने इस प्रकार का एक बहुत बड़ा वीर्य का, वीरता का, शौर्य का जो कार्य किया था, वो आने वाले युवाओं के लिए प्रेरणा था। वो पंक्ति श्रृंखला और आगे कैसे बढ़ती गई, इसकी चर्चा हम कल करेंगे ही। परंतु जो लोग कहते हैं कि दो लोगों ने आज़ादी दिलवाई और उन दो लोगों ने अंग्रेज की एक लाठी तक नहीं खाई थी, वो ये भूल जाते हैं कि इस भारत माँ की स्वतंत्रता के लिए कितने अनगिनत असंख्य वीर और वीरांगनाएं, वो महिला, वो पुरुष, वो युवतियां और वो युवक काम आए देश की सेवा के लिए, इस क्रांति यज्ञ में अपने आप को आहूत कर गए। उन सबको हम समझेंगे, सोचेंगे तो इनका ये बलिदान बहुत बड़ा प्रेरणा का एक केंद्र था। मैं, मेरा ये जो प्रयास है ऐसे सब लोगों को आपके सामने लाने का, इनके लिए कुछ तो भी आपके सामने रखने का, कुछ तो भी रखने का अर्थ यही है कि इन सब अज्ञात लोगों को जिनको कहीं इतिहास में स्थान नहीं नहीं मिला, इनके बारे में जितना मेरे से बन पा रहा है मैं कर रहा हूँ। आगे और लोग आएंगे, इनके बारे में और जानने का प्रयास करेंगे। तो ये बहुत बड़ी पूंजी, देश की पूंजी, पूर्वजों की पूंजी और अपने से पूर्व उन क्रांतिकारी महापुरुषों की जो देश के काम आए, देश की आज़ादी के काम आए, उनकी चर्चा हम तो करेंगे। इन काले अंग्रेजों ने इतिहास में उनको नहीं लाया तो क्या हुआ, हम नया इतिहास लिखेंगे, इतिहास का नए सिरे से लेखन होगा। इन काले अंग्रेजों ने और वामपंथियों ने जो देश के साथ अन्याय किया है, उस अन्याय का बदला लेंगे। अगर ये मेरा प्रयास आपको अच्छा लग रहा है तो आप इस चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। नमस्कार, जय भारत।